तो हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये सीरीज चल रही है arithmetic progression के क्वेश्चन नंबर थ्री की। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 5.3 से है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 5.3 से है, पेज नंबर 112 से है। क्लास टेंथ के लिए मैथ से लिया गया है। तो चलिए क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो मैं इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव डिस्कस कर चुका हूँ। आज हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया है कि जो ए की वैल्यू है वो टू है और डी की वैल्यू जो है वो एट है, एस एन की जो वैल्यू है वो नाइन्टी है। तो यहाँ पे बताओ कि एन की वैल्यू क्या है और ए एन की वैल्यू क्या है, यानी कि नंबर ऑफ टर्म पूछा गया है और एनथ टर्म पूछा गया है। तो चलो डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो जैसे कि यहाँ पे हमें ए एन दिया गया है, डी दिया गया है और एस एन दिया गया है। तो यहाँ पर हम एस एन का फार्मूला इस्तेमाल करके सबसे पहले हम एन को फाइंड करेंगे, फिर हम फाइंड करेंगे ए एन। ठीक है, चलो फिर सॉल्व करते हैं। So by using sum of arithmetic progression, तो एस एन का फार्मूला होता है S N is equal to N by two, two into A plus N minus one into D. अब यहाँ पर हमें एस एन की वैल्यू नाइन्टी दिया गया है तो उसको पुट कर दीजिए। एन के वैल्यू दिया नहीं गया है और ए की वैल्यू हमें टू दिया गया है, डी की वैल्यू यहाँ पर एट दिया गया है। इनको थोड़ा सा सॉल्व कर लेंगे तो ये जो टू है ये डिवीज़न में है, उधर जाके मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगा, बाकी ये ऐसे ही रहेगा। N into two into two four हो जाएगा, प्लस इस एट को ब्रैकेट के इनसाइड मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा eight into N minus one into eight. तो होगा क्या, नाइन टू जा एटीन, नाइन्टी टू जा वन एट्टी, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, नाइन्टी इंटू टू होगा one eighty, nine into four plus eight N minus eight. इसको और इसको सॉल्व करेंगे तो ये माइनस एट है और ये प्लस फोर है। साइन नेगेटिव जो नंबर है उसका बड़ा है तो हम यहाँ पर साइन नेगेटिव लेंगे।
तो माइनस एट में फोर प्लस करेंगे तो हमारे पास आएगा minus four, eight n minus four. Now इसको जब हम ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, eight n into n becomes eight n square minus four into n minus four n is equal to one eighty. ये हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में बन रहा है, तो हम यहाँ पर वन एट्टी को राइट साइड लाएंगे और इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में बनाएंगे। तो होगा क्या, eight n square minus four n और वन एट्टी प्लस में है, इधर आके माइनस में हो जाएगा, इज इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में बन गई है। ये एट है और फोर है और वन एट्टी है, ये फोर के मल्टीपल है, तो इस पूरी इक्वेशन से हम फोर को कॉमन कर लेते हैं। जब हम फोर को कॉमन करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फोर टू जा eight n square minus four one जा फोर, वन हम लिखते नहीं हैं, फोर सिक्स फोर फोर जा सिक्सटीन, टू रिमेन हो जाएगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी। तो हमारे पास आएगा, इस फोर को राइट साइड भेजेंगे तो जीरो के इंटू में हो जाएगा two n square minus n forty minus forty five is equal to zero multiply. तो फाइनली जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन के आएगी वो आएगी two n square minus n minus forty five is equal to zero. अब यहाँ पर अगर हम प्रोडक्ट का अब प्रोडक्ट ऑफ ए सी फाइंड करें तो टू इंटू फोर्टी फाइव करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा नाइन्टी, और नाइन्टी का जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, टू से डिवाइड करना शुरू करेंगे तो टू फोर्टी फाइव जो नाइन्टी, अगेन ये थ्री से डिवाइड होगा, थ्री फिफ्टीन जा फोर्टी फाइव, थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री फाइव जा फिफ्टीन, और फाइव से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा फाइव वन जा फाइव। अब यहाँ पे जो हम फैक्टर बनाएंगे तो ये बनेगा हमारे पास, एक बनेगा five into two is equal to ten और दूसरा बनेगा three into three is equal to nine. तो ये दोनों फैक्टर बनेंगे। अगर हम टेन माइनस वन करेंगे तो हमें मिलेगा वन, और टेन इंटू नाइन करेंगे तो हमें मिलेगा नाइन्टी। ये हमारा ए सी है और ये हमारा बी है। ठीक है, तो चलिए पुट कर देते हैं यहाँ पे two n square minus ten minus nine into n minus forty five is equal to zero.
तो आगे क्या आ जाएगा वो देख लेते हैं। टू एन स्क्वायर ये ब्रैकेट में मल्टीप्लाई होगा तो माइनस इंटू प्लस क्या आएगा, माइनस आएगा टेन एन, और इधर माइनस और इधर minus, minus into minus plus हो जाएगा nine n minus forty equal to zero. तो यहाँ पर जो हमारा पहला पेयर है इसमें से हम टू कॉमन कर लेंगे और एन कॉमन कर लेंगे तो मिलेगा क्या, एन माइनस फाइव। इधर नाइन में हम प्लस नाइन को कॉमन कर लेंगे तो इधर आ जाएगा एन माइनस फाइव। तो एक ब्रैकेट हमारे पास बच रहा है n minus one, sorry n minus five का, और दूसरा ब्रैकेट बच रहा है टू एन प्लस नाइन का। तो यहाँ से एक बार एन की वैल्यू आएगी फाइव और एक बार एन की वैल्यू आएगी माइनस नाइन अपॉन टू। तो माइनस वाला केस हम लेते नहीं हैं तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फाइव हो जाएगी। तो यहाँ से तो हमें एन की वैल्यू पता चल गई। अब हमें फाइंड करना है ए एन। तो now for fifth term, fifth term means हमें ए एन फाइंड करना है। तो ए एन हमारा फाइव है, तो a five is equal to a plus five minus one into d. यहाँ से ए फाइव की जो वैल्यू आएगी, ए के प्लेस पे हम टू पुट कर देंगे और फाइव माइनस वन फोर हो जाएगा, एट की वैल्यू हमारे पास डी है। तो आएगा कितना, टू प्लस एट फोर जा थर्टी टू, और फाइनली जो ए फाइव की वैल्यू आएगी वो आएगी थर्टी फोर। तो हम यहाँ से कह सकते हैं therefore value of number of term is five and fifth term is thirty four. तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा, इसको नोट डाउन कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाया होऊंगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी शेयर करें। Thank you class.